Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज इस वीडियो में आपके लेकर आया हूँ लूसेंट Gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 प्रश्न, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। काफ़ी यूजफुल क्वेश्चन है दोस्तों। इन प्रश्नों के आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। जो भी गवर्नमेंट एग्जाम होंगे आगामी, Ssc, bank, railway, Mppsc, patwari, सभी गवर्नमेंट एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और दोस्तों, अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड कलर में Subscribe बटन होगा, उसमें क्लिक कर दीजिए और साथ में बगल में बेल आइकॉन भी होगा, उसमें भी क्लिक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसी रेगुलर वीडियोस डेली अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों, प्रारंभ करते हैं आज का वीडियो बिना देर किए हुए। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दें। पहला प्रश्न है, अंग्रेजी शासन में किंग जॉर्ज पंचम ने किस वर्ष भारतीय सरकार की राजधानी की कलकत्ता से दिल्ली लाने की घोषणा की थी? इसका आंसर है 1911 में। ठीक है, 1911 में। अंग्रेजों ने भारत तथा इंग्लैंड के बीच सीधा तार संबंध कब स्थापित किया था? 1865 में। ठीक है, अंग्रेजों ने भारत तथा इंग्लैंड के बीच सीधा तार संबंध कब स्थापित किया था? 1865 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की प्रतिज्ञा सितंबर 1920 में कहाँ से की थी? कलकत्ता से। ठीक है, कलकत्ता में। घड़ी में चाबी देना किस ऊर्जा को संग्रहित करता है? स्थितिज ऊर्जा को। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, प्रतियोगी परीक्षा में पूछ लिया जाता है। घड़ी में चाबी देना किस ऊर्जा को संग्रहित करता है? स्थितिज ऊर्जा को। पसीना सबसे अधिक कब निकलता है? जब तापक्रम अधिक और हवा आर्द्र हो। ठीक है, डिप्थीरिया एवं इन्फ्लुएंजा किन कारणों से होता है? तो होता है दोस्तों क्रमशः बैक्टीरिया तथा वायरस से। डिप्थीरिया जो होता है बैक्टीरिया से होता है, लेकिन इन्फ्लुएंजा जो होता है वो वायरस से। ठीक है, कावेरी जल विवाद मुख्यतः किन राज्यों के बीच है? तो ये है तमिलनाडु एवं कर्नाटक के बीच। कावेरी जल विवाद जो है मुख्यतः किन राज्यों के बीच? तमिलनाडु एवं कर्नाटक के बीच। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के पहले एशियाई अध्यक्ष कौन हुए थे? तो जगमोहन डालमिया जी। आईसीसी जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के पहले एशियाई अध्यक्ष जगमोहन डालमिया जी। अर्जुन पुरस्कार कब आरंभ किया गया था? 1961 में। अर्जुन पुरस्कार जो प्रारंभ किया गया था 1961 में, खेलों के क्षेत्र में दिया जाता है पुरस्कार। यदि आपूर्ति के बिना बदले मांग बढ़ जाए तो मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ये बढ़ेगा। यदि आपूर्ति के बिना बदले मांग बढ़ जाए तो मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ेगा। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग कहाँ तक जाता है? हैलीफैक्स से वैंकूवर तक। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक जाता है? हैलीफैक्स से वैंकूवर तक। राजा हर्षवर्धन पराजित हुए थे दक्षिण के चालुक्य शासकों द्वारा। माउंट एटना किस पर्वतमाला में स्थित है? तो स्थित है सिसिली, जो कि इटली में स्थित है। माउंट एटना किस पर्वतमाला में स्थित है? सिसिली, जो कि इटली में स्थित है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह छिड़ने की अवधि में भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह छिड़ने की अवधि में भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? उस टाइम पे जो गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
फिर है अगला, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किसके द्वारा किया गया? मैकाले द्वारा। ठीक है, भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड मैकाले द्वारा। संविधान, भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक जी ने। ठीक है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इससे मैं इसे लेकर रहूंगा, बहुत ही प्रसिद्ध कथन है बाल गंगाधर तिलक जी का। भारतीय संविधान गृहीत कब हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान गृहीत कब हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। एक राज्य का कार्यकारी प्रधान कौन होता है? राज्यपाल। फिर अगला है, गुलिवर ट्रैवल्स पुस्तक को किसने लिखा था? जोनाथन स्विफ्ट ने। गुलिवर ट्रैवल्स पुस्तक को किसने लिखा था? जोनाथन स्विफ्ट ने। डेविड कॉपरफील्ड को किसने लिखा? चार्ल्स डिकेंस ने। अगला अगला जो क्वेश्चन है, गीतांजलि किसने लिखी थी? रविन्द्रनाथ ठाकुर जी ने लिखी थी, जिनको कि साहित्य के क्षेत्र में नोबेल भी मिला था। रविन्द्रनाथ ठाकुर जी की बहुत प्रसिद्ध पुस्तक गीतांजलि 1913 में नोबेल प्राइज भी मिला था इस पुस्तक के लिए। विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? Vatican city. विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नासिक अवस्थित है, तो ये गोदावरी नदी के तट पर अवस्थित है नासिक। ठीक है, केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है, तो ये दिया जाता है चलचित्र यानी सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है ये, भारतीय चलचित्र विशिष्ट सेवार्थ हेतु दादा साहब फाल्के पुरस्कार। कौन सी रेखा भारत से होकर गुजरती है? कर्क रेखा। भरतनाट्यम मूलतः कहाँ का नृत्य है? तो यह तमिलनाडु का। तमिलनाडु का नृत्य है भरतनाट्यम मूलतः कहाँ का नृत्य है? तमिलनाडु का। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। फिर है फ्रांस का राष्ट्रीय प्रतीक क्या है? कुमुदिनी। फ्रांस का राष्ट्रीय प्रतीक कुमुदिनी है। ठीक है, फिर अगला देखते हैं, क्यूबा की मुद्रा क्या है? यहाँ की जो मुद्रा है वो है पेसो। क्यूबा की जो करेंसी है वो क्या है? पेसो। यूएसए की संसद जानी जाती है कांग्रेस के रूप में। यूएसए की जो संसद जानी जाती है कांग्रेस के रूप में जानी जाती है। राजीव गांधी गोल्ड कप संबंधित है, ये फुटबॉल से संबंधित है। राजीव गांधी गोल्ड कप का संबंध किस खेल से? फुटबॉल से। बेंसन एंड हेजेज कप किससे संबंधित है? ये क्रिकेट से। कर्क रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है, जिसके फलस्वरूप देश के दक्षिणी आधे भाग में उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। चलिए अगला देखते हैं, अनातोलिया पठार स्थित है, ये स्थित है पश्चिम एशिया में। अनातोलिया पठार कहाँ स्थित है? पश्चिम एशिया में। भूमध्य रेखा के चतुर्दिक अश्व अक्षांश से डोलड्रम की ओर बहने वाली हवाएं कही जाती हैं, व्यापारिक हवाएं कही जाती है। कौन सी? भूमध्य रेखा के चतुर्दिक अश्व अक्षांश से डोलड्रम की ओर बहने वाली जो हवाएं होती है व्यापारिक हवाएं कही जाती हैं। डॉगर बैंक प्रदर्शित करते हैं, तो यह है इंग्लैंड तथा डेनमार्क के मत्स्य के मध्य मत्स्य क्षेत्र है। डॉगर बैंक क्या है? इंग्लैंड तथा डेनमार्क के मध्य मत्स्य क्षेत्र है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा वह रेखा है जहां तिथि ठीक एक दिन में परिवर्तित होती है जब इसे पार किया जाता है। तो ठीक है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। I hope आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे ये क्वेश्चन। तो वीडियो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए।
Share करिए अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताइए और चैनल Subscribe करना ना भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी रेगुलर वीडियोस लेकर आता रहता हूँ दोस्तों। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।